नमस्ते, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमने लास्ट टाइम सीखा था फिफ्थ स्टैंडर्ड के हिंदी सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर दो है गिनती। उसके बारे में हमने एक से पचास गिनती अच्छे से सीखी और समझी थी। ठीक है, अब हम समझेंगे चैप्टर नंबर दो दो है उसके अभ्यास और स्वाध्याय के बारे में। तो आपका पाठ्य पुस्तक है टेक्स्ट बुक के पेज नंबर इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन पर है अभ्यास और स्वाध्याय। तो पहले देखिए पेज नंबर इलेवन पर अभ्यास नंबर, अभ्यास उसका प्रश्न नंबर एक। इक्कीस से पचास तक की गिनती को क्रमिक मिलाकर चित्र बनाइए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, उसमें गिनती के अंक दिए गए हैं। तो आपको इस, इन सभी अंकों को एक करना है, मिलाना है और एक चित्र तैयार करना है। ठीक है, अब देखिए स्वाध्याय में प्रश्न नंबर एक, अंकों में लिखिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर शब्द दिए गए हैं, आपको उनके हिंदी अंक लिखने हैं। तो यहाँ पर लिखा है बाईस, तो आपको लिखना है, अंक लिखना है दो दो, बाईस यानी कि दो दो बाईस। ऐसे आपको यहाँ पर सभी शब्दों के अंक लिखने हैं। ठीक है, अब देखिए पेज नंबर ट्वेल्व पर। तो पेज नंबर ट्वेल्व पर है प्रश्न नंबर दो, सही जोड़े मिलाइए। यानी कि यहाँ पर आपको मैच करना है। पहले अ लिखा है और बाद में ब है, तो अ में अंक दिए गए हैं, ब में शब्द दिए गए हैं। तो अ और ब को आपको मिलाना है। जैसे कि चार एक क्या होता है, हम चार एक को क्या बोलेंगे, इकतालीस। ठीक है, तो चार एक इकतालीस उसको हमें मैच करना है, मिलाना है। यानी कि आपको यहाँ पर जो उसका कंस में लिखा है उ, आपको यहाँ पर चार एक के बाजू में बॉक्स है, वहाँ पर उसमें लिखना है। ठीक है, अब देखिए प्रश्न नंबर तीन, आओ खेले खेल। तो यहाँ पर एक खेल दिया गया है, यहाँ पर लिखा है माचिस की तीन खाली डिब्बियों को एक के ऊपर एक रखते हुए आपस में चिपका ले, उस पर रंगीन कागज चिपका कर छह तक गिनती लिखे। पासा तैयार है। अब इस पासे से खेलिए और गिनती का अभ्यास करते जाइए।
आप आप जब वो स्नैक्स और लेडर्स खेलते हो, उसमें आता है ना पासा, वैसे ही यहाँ पर माचिस की तीन डब्बियाँ लेनी है। इन डब्बियों को चिपकाना है और उसके आस पास में जो साइड होती है वहाँ पर एक से छः तक नंबर लिखने हैं तो एक पासा रेडी हो जाएगा। उस पासे से आप देखिए पेज नंबर थर्टीन पर दिया गया है पूरा बॉक्स खेलने के लिए, तो उसमें आप अपने घर पर छोटे या बड़े भाई बहनों के साथ खेल सकते हो। ठीक है, तो ये आप घर पे खेलिएगा। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर दो है गिनती, वो समाप्त होता है। अब नेक्स्ट टाइम हम जब सीखेंगे तब हम तो तब हम सीखेंगे नन्ना मुन्ना राही हूँ। ये एक देशभक्ति गीत है, उसे हम अच्छे से सीखेंगे। लेकिन इसे सीखने से पहले आप लोग एक बार इससे पढ़ जरूर लीजिएगा, ठीक है? ओके, हम इसको अच्छे से नेक्स्ट टाइम सीखेंगे। Okay, bye.